आज मैं बनाने जा रही हूँ परवल की super tasty super delicious सब्ज़ी। बहुत ही हेल्दी और ग्रीन वेजिटेबल है और हर किसी को ये सब्ज़ी बनानी नहीं आती है कि इस वेजिटेबल को किस तरह से बनाया जाता है। तो welcome to my channel Reena's kitchen Hindi. तो आज मैं बनाने जा रही हूँ परवल की super tasty super delicious recipe और बनती है बहुत ही मसालेदार, बहुत ही खट्टी मीठी सी और लाजवाब। तो चलिए फ्रेंड्स, बनाना शुरू करते हैं परवल की super tasty super delicious सब्जी। तो परवल को मैंने धोकर साफ़ कर लिया है इस तरीके से, दिख रही है बिल्कुल ग्रीन, और इसमें थोड़े से पके भी होते हैं, वो रेड रेड होते हैं, वो पके होते हैं। जो ग्रीन वेजिटेबल है ग्रीन ग्रीन होते हैं, देखिए कुछ रेड रेड से भी होते हैं इसमें, लेकिन वो ख़राब नहीं होते हैं। तो यहाँ पर मैंने ढाई सौ ग्राम परवल ले लिए हैं, इनको बीच से कट करके अब आप चाहें तो छोटे पीसेज में भी कर सकते हैं और इनको बड़े पीसेज में भी बना सकते हैं। तो मैं बनाने जा रही हूँ छोटे पीसेज में। तो यहाँ पर देखिए मैंने गैस पे कढ़ाई रख दी है और इसमें ऐड किया है एक चमचा ऑयल। तो ये सब्ज़ी बनती है बिल्कुल ऑयल में और बगैर पानी में डाले बनाई जाती है, तो इसमें ऑयल थोड़ा सा ज़्यादा लगता है। तो यहाँ पर तेल गर्म हो चुका है। तो सबसे पहले जो इंग्रेडिएंट डालने वाला है वो मैं आपको बताती हूँ। तो सबसे पहले मैं डालने जा रही हूँ यहाँ पे जीरा। तो चौथाई चम्मच जीरा ऐड किया है और इसी के साथ जीरे को लगने देंगे तड़का, ज़्यादा जलाना नहीं है जीरे को। तो यहाँ पर मैंने दो प्याज लिए मीडियम साइज़ के, जिसको कि हल्का सा मोटा काटा है। तो अब आप चाहें तो इसको बारीक भी काट सकते हैं बिल्कुल, लेकिन जो मोटी प्याज का क्रंचीनेस होता है वो अलग ही होता है। तो यहाँ पर इसको बिल्कुल लगातार चलते हुए फ्राई करना है मिनिमम एक से दो मिनट के लिए। तो एक से दो मिनट तक इसको फ्राई कर लिया है यहाँ पर। तो फ्राई करने के बाद में यहाँ पर मैं ग्रीन चिली ऐड करने जा रही हूँ दो से तीन, थोड़ा सा स्पाइसी बनाने जा रही हूँ। और आप अगर नहीं खाते हैं तो अवॉइड भी कर सकते हैं। तो, तो यहाँ पर देखिए प्याज और ग्रीन चिली फ्राई हो चुकी हैं। तो इसी के साथ यहाँ पर मैंने परवल भी ऐड कर दिए, ढाई सौ ग्राम परवल लिए हैं। तो इसमें पानी का यूज़ बिल्कुल भी नहीं होता है, तो इस हिसाब से इसको बिल्कुल लगातार चलाते हुए दो से तीन मिनट के लिए फ्राई करना है। फ्राई करने के साथ ही अब इसमें मैं जितने भी सूखे मसाले हैं वो ऐड करूँगी। तो यहाँ पर मैं चौथाई चम्मच हल्दी ऐड करने जा रही हूँ। इसी के साथ मैं नमक ऐड करूँगी, यहाँ पे आधी चम्मच नमक ऐड करूँगी। आप स्वादानुसार ले सकते हैं नमक। और नमक इन दोनों को मिलाने के बाद अच्छे तरह से मिला लेंगे ताकि नमक कहीं रहे कहीं ना रहे, इसलिए। तो यहाँ पर रेड चिली ऐड करने जा रही हूँ एक चम्मच, और इसी के साथ मैं ऐड करूँगी धनिया पाउडर एक चम्मच। तो मसालों को मिला लेंगे और मिलाने के बाद यहाँ पर मैंने पाँच मिनट के लिए ढक्कन रख दिया था, तो ढक्कन हटा लिया है। पाँच मिनट के बाद में इसको एक बार चेक कर लेंगे और ऊपर से हरे धनिए के साथ इसको गार्निशिंग कर लेंगे।
तो यहाँ पर parwal ki sabji बिल्कुल बनकर है तैयार। तो यहाँ पर मैं करूँगी इसकी सर्विंग सर्विंग बॉल में। तो इस parwal ki sabji में टमाटर का बिल्कुल भी यूज़ नहीं होता है। तो अगर आप टमाटर खाते हैं तो टमाटर एक से चौथाई एक से आधा टमाटर इसमें ऐड कर सकते हैं। लेकिन ये परवल ऑलरेडी से खट्टे होते हैं इस वजह से। और ऊपर से मैंने ग्रीन चिली के साथ इसको की है गार्निशिंग धनिया पत्ती के साथ। तो लग रही है ना, मैं आपको चारों तरफ से दिखाती हूँ parwal ki sabji बहुत ही मसालेदार और बहुत ही टेस्टी बनती हैं। तो इसी तरह से वीडियो अच्छा लगे हो तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। और।